Kya hai Gusse ka Khandaan? rashtrasant पूज्य Shri Lalitprabhji की अमृतवाणी।
जब भी क्रोध आए, देखो क्रोध की एक खासियत है, ये जब भी आता है ना तो अकेला नहीं आता, पूरे खानदान के साथ आता है। क्रोध की क्या खासियत है? ये कभी अकेला नहीं आता, आपको मालूम है? क्रोध जब भी आता है ना अकेला नहीं आता। क्रोध के पिता है घमंडी राम। कौन है क्रोध के पिताजी का नाम? सब बोलो तो घमंडी राम जी। क्रोध की मां का नाम है उपेक्षा। क्रोध के पत्नी का नाम है हिंसा बाईसा। क्रोध के दो जुड़वा भाई है, एक का नाम है वैर और एक का नाम है विरोध। क्रोध की मुंह बोली एक दो बेटियां भी है, एक का नाम है निंदा और दूसरे का नाम है चुगली। और मैं आपको बता दूं, क्रोध के एक पोती भी है। क्या है? उसका नाम है थूक फजीती। क्या नाम है? आदमी जब भी गुस्सा करता है तो एक दूसरे की थूक फजीती करता है। मेरे भाई, क्रोध जब भी आता है खानदान के साथ आता है, तो अपने जीवन के लिए तीसरा मन बनाइए। जब भी गुस्सा आएगा, गुस्से को जीतने का तीसरा फार्मूला दे रहा हूं, अपने आप को अनुपस्थित समझिए। क्या समझिए? जोर से बोलो। अगर मैं यहां नहीं होता तो इन सब बातों का जवाब कौन देता? ठीक है ना? अगर मैं यहां नहीं होता तो इन सब बातों का जवाब कौन देता? और जैसे ही आप अपने दिलो दिमाग में ये मन लेकर आएंगे, अगर मैं यहां नहीं होता, आप गए घर पे पहुंचे, देखा आपकी पत्नी अपने भाई के सामने आपके बारे में उल्टी सीधी बातें कह रही है। आप ये सोचो, अगर दादा बड़ी में एक घंटा और रुकना पड़ता और मैं यहाँ नहीं पहुंचता तो इन सब की बातों का जवाब कौन देता? क्रोध का जहां जहां माहौल हो, अपने आप को अनुपस्थित समझिए। क्रोध को जीतने का तीसरा मंत्र नंबर चार, सप्ताह में एक दिन का व्रत जरूर कीजिए। चलिए, ये तो सभी लोग कर लेना, या तो सोमवार का कर लो, दादा गुरुदेव का करना हो, मंगलवार का कर लो, अगर आपको हनुमान जी का करना हो, जो वार जिसके काम में आता हो, जिसके हिस्से में आता हो, उस वार का व्रत कर लो। और व्रत भोजन का नहीं, गुस्से का व्रत। किसका? गुस्से का व्रत। जो जिसको वार पसंद हो, बस मन में निर्णय कर लो। जैसे मैं सोमवार को गुस्सा नहीं करूंगा, सुबह जैसे ही आंख खुली, आंख खुलते ही आज मेरे उपवास है, किस चीज का? बोलो तो, बोलो तो, गुस्सा नहीं करने का उपवास है। मन में संकल्प लिया आज मैं गुस्सा नहीं करूंगा, और मन में संकल्प लेकर आपने दिन की शुरुआत की। दिन में माहौल तो बिगड़ेगा, टेढ़ा वातावरण तो आएगा, सामने वाला कोई आका होका करता रहे, कह दो भैया आज मेरे उपवास है। क्या है आज मेरे उपवास? नहीं नहीं कि भैया कहा ना आज मेरे उपवास है, नहीं नहीं, अच्छा ठीक है भैया आज तो मेरे उपवास से कुछ नहीं बोलूंगा, कल सुबह सात बजे आ जाना, पारणा तेरे पे कर लूंगा, पर आज मैंने उपवास है, मैं हर हालत में उपवास ही रखूंगा। चलो कौन कौन सा वार चुनेंगे? हाँ प्रभु जी, उपवास, क्रोध का उपवास करना है सप्ताह में एक दिन। कौन सा वार चुनेंगे? मन में सोचो, मन में संकल्प ले लो, जिसका जो वार पसंदीदा हो मैं उस वार को क्या करूंगा। चलो एक काम कर लो, जिसका जो जन्म का वार हो उस वार को गुस्सा नहीं करना, ठीक है? आपका जन्म कौन से वार को हुआ था?
पता ही नहीं है, पैदा हो गए, फ्री में हो गए, सो गए। अपने अपने लिए वार का चयन करो। चलो सोमवार के दिन कौन कौन व्रत करेंगे, हाथ ऊपर करो। चलो इतने सारे लोग हैं। जन्म के अलावा शादी का वार, हाँ वो सबको याद होगा, वो ऐसा वार होता है कि जीवन भर याद रहता है। अपने अपने लिए वार का चयन कीजिए कि मैं इस वार को गुस्सा नहीं करूंगा, चाहे सोमवार हो, चाहे मंगलवार हो, चाहे गुरुवार हो, चाहे शुक्रवार हो, चाहे शनिवार हो, चाहे रविवार हो, मैं एक वार को वार नहीं करूंगा। वार नहीं करूंगा मतलब झगड़ा नहीं करूंगा, हाका हुक्का नहीं करूंगा, चीख चिल्लाहट नहीं करूंगा, किसी तरह का क्रोध का वातावरण नहीं बनाऊंगा। चलो सोमवार के लिए कौन संकल्प ले रहे हैं कि मैं सोमवार को गुस्सा नहीं करूंगा? वो गुस्सा जो मेरे अंतराय को बढ़ाता है, वो गुस्सा जो मेरे मन को अशांत करता है, वो गुस्सा जो मेरे घर के वातावरण को नरक बनाता है, वो गुस्सा जो मेरे संबंधों को तोड़ता है, वो गुस्सा जो मेरे कैरियर को चौपट करता है, वो गुस्सा जो मेरी तबीयत को बिगाड़ता है। ठीक है ना? सोमवार को गुस्सा क्यों नहीं करेंगे? इतने सारे लोग। चलो मंगलवार के लिए कौन कौन हाथ उठा रहे हैं? मंगलवार का नियम, इतने सारे लोग। बुधवार के लिए कौन कौन हाथ उठा रहे हैं? पक्की बात, देखो जो जो हाथ उठा रहे हैं वो नियम बना रहा है। चलो सभी लोग हाथ उठा लो ना कि हम गुस्सा नहीं करेंगे, उठा लो ना कि गुस्सा नहीं करेंगे। और जब गुस्सा आ जाए तो दूसरा मन बना लो, अगले दिन उप नमक नहीं खाएंगे। ओके, गुस्सा आ गया, कोई बात नहीं, आ गया तो आ गया, पर अगले दिन नमक नहीं खाएंगे। तीसरा जो मैं आपको उपाय बता रहा हूं गुस्से को जीतने के लिए, पहला मैंने कहा हर हालत में क्या करो, दूसरे की गलती को माफ कर दो, खुद से गलती हो तो माफी मांग लो। नंबर दूसरा मैंने कहा हर हालत में मुस्कुराने की आदत डाल दो। नंबर तीसरा मैंने कहा अपने आप को अनुपस्थित समझो, अगर मैं यहां नहीं होता तो इनके क्रोध का जवाब कौन देता। और नंबर चार, सप्ताह में एक दिन क्या करो, क्या करो, उपवास कर लो गुस्से का। भोजन का उपवास नहीं होता पर गुस्से का उपवास कर लो। और नंबर पांच, अगर आपको लगता है गुस्सा आ रहा है, देखो मैं बताता हूं प्रैक्टिकल प्रयोग, अगर आपको लगता है गुस्सा आ रहा है कुछ मत कीजिए, झट से एक गिलास पानी पी लीजिए पहले। अगर आप खड़े हैं तो बैठ जाइए, प्रयोग करके देखिएगा। अगर आपको गुस्सा आना शुरू हुआ और जैसे ही गुस्सा आना शुरू हुआ दूसरा काम कीजिए, जैसे ही गुस्सा आया अगर आप खड़े हैं तो बैठ जाइए, बैठे हैं तो लेट जाइए। और लगता है लेटने के बाद भी गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है, सिर पे भारीपन आ रहा है, खिंचाव आ रहा है, तनाव आ रहा है, मानसिक खिंचाव आ रहा है, तो घर छोड़ के बाहर निकल जाइए। अगर लगता है तब भी आप सेट नहीं कर पा रहे हैं अपने आप को, तो मैं कहूंगा गुस्से को जीतने के लिए अगर आपको कभी किसी फिल्म हॉल में जाके बैठना पड़े तब भी चले जाओ, पर कम से कम गुस्से को जरूर जीत लो। हर हालत में इसको टालते रहो, क्योंकि ये आपके संबंधों को कमजोर कर रहा है, उससे बढ़कर आपको मानसिक कषाय दे रहा है। जरा एक बार आप याद कीजिए, आपने गुस्सा किया तो आपको कैसा लगा? वे लोग हाथ खड़ा करें जिनको लगता है गुस्सा करने से मन को अच्छा लगता है। हाथ खड़ा करो कि गुस्सा करने से बड़ा अच्छा लगता है मुझे। कोई तो भला आदमी होगा, दस हजार लोगों में कोई नहीं। अच्छा, अब जरा वो और लोग हाथ खड़ा करो जिनको लगता है गुस्सा करें तो उसके बाद मन को अच्छा नहीं लगता।
सब लोगों के, सब लोगों के हाथ खड़े हो गए। तो हमें ये एहसास हो गया जीवन का। दरअसल होता क्या है, मनुष्य सब पर तो नियंत्रण करना चाहता है पर अपने आप पर नियंत्रण नहीं कर पाता। क्या करना चाहता है? सब पर तो नियंत्रण करना चाहता है लेकिन अपने आप पर नियंत्रण नहीं रख पाता। और जब अपने आप पर नियंत्रण नहीं रख पाता तो छोटी-छोटी बातों में आग बबूला, छोटी-छोटी बातों में हो हल्ला, छोटी-छोटी बातों में चीख चिल्लाहट करने लग जाता है। तो जब गुस्सा आए मुंह में टॉफी डाल लो, कोई दिक्कत नहीं, पानी पी लो, कोई दिक्कत नहीं, खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ, कुल मिलाकर अपने लिए संकल्प पकड़ लो, क्योंकि गुस्सा करना अच्छी बात नहीं है। ये बेवकूफी का काम है, ये एक ऐसा काम है जिसमें गलती कोई और करता है, सजा हम खुद भोगते हैं। गुस्सा करते हैं तो जरा एक बात बताओ, जब हमें दिया सलाई जलानी होती है तो पहले वहां आग लगती है या पहले दिया सलाई जलती है? बस हम जब भी किसी दूसरे पर गुस्सा करते हैं, मेरे भाई याद रखना, पूरी दुनिया को सुधारने का ठेका भगवान ने आपको नहीं दिया है। पहली बात समझ। वो कहता है वो यूं करी तो मैंने गुस्सा आया, वो यूं करी तो गुस्सा आया। अरे यार, पूरी दुनिया को सुधारने का ठेका भगवान ने हमें थोड़ी दे रखा है। सहज में बोल दो, घर में ऐसे ही अपनी बात कहो जैसे हम कहते हैं। ज्यादा घर में सलाह मत देते रहो, यूं क्यों नहीं करियो, यूं नहीं करियो, यूं नहीं करियो। घर में तो राम जेठमलानी की भूमिका अदा करो। किसकी? राम जेठमलानी की। जरा एक बात बताओ तो, सुप्रीम कोर्ट में खड़ा होकर राम जेठमलानी एक सलाह देता है तो कितने पैसे लेता है? कितने लेता है? कम से कम एक लाख रुपया, एक सलाह का एक लाख रुपया। बस घर में नियम बना लो, जब घर वाले पांच बार सलाह मांगे तो कहते पांच हजार रुपया दे तो सलाह दूंगा। बस देखो मेरे भाई, पूरी दुनिया को सुधारने का ठेका न भगवान ने आपको दिया है न हमें दिया है। सहज रूप में अपनी बात कहो, सामने वाला दिल में उतार ले तो अच्छी बात, और न उतार पाए तो रोज रोज कहने की माथा फोड़ी खत्म। पर हर हालत में जीवन का फैसला रखो, मैं क्रोध के माहौल को जैसे तैसे शांत करूंगा।